हाई फ्रेंज वेलकम तो यश्वीदा रेसिपीज अड़ा तो आज मैं जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो नौन वेजेटेरियन्स की वन आप दे फेवरिट डिश है और वो है तंदूरी चिकन इसे मैं बनाऊंगी एर फ्रायर में तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं तंदूरी चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे यह लेकपीस ले लिये हैं मैंने इन्हें अच्छे से वाश कर लिया था अब हमें इन्हें मैरिनेट करना है पर मेरिनेट करने से पहले मैं यहाँ पर इनमें ऐसे स्लिट्स लगा रही हूँ ताकि मेरिनेशन का जो भी मसाला हो वो इनमें अंदर तक चला जाए। मैं एक एक करके इन सारे पीसेज में ऐसे स्लिट्स लगा लूँगी। यह देखिए फ्रेंड्स चिकिन में स्लिट्स लग चुके हैं अब मैं इन्हें एक बोल में ट्रांसपर करूंगे अब मैं इसमें डालूंगी हाफ टी स्पून नमक हाफ टी स्पून लाल मिच पाउडर वन पोर टी स्पून हल्दी पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस मैरिनेशन को थोड़ी देल के लिए साइट से रख देंगे अब मैं एक गूसरा बोल ले रही हूँ और उसमें मैं डालूंगी हाफ कप गाड़ा दही अब इसमें जाएगा वन टी स्पून क्रश किया हुआ अध्रक लेसन हाफ टी स्पून लाल मिट्च पाउडर हाफ टी स्पून धन्या पाउडर हाफ टी स्पून भुनाजीरा पाउडर हाफ टी स्पून गरम मसाला हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर हाफ टी स्पून चात मसाला वन टी स्पून कसूरी मेथी थोड़ा सा ताजा कटा हरा धनिया हाफ टी स्पून नमक वन फोर टी स्पून रेट फूब कलर अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब मैं इसमें डालूंगी वन टी स्पून मस्टर्ड ओईल और फिर दुबारा से इसे अच्छे से मिक्स कर लोंगी अब मैं इसमें डाल रही हूं चिकन के पीसिस और चिकन को अच्छे से इन मसालों में कोट कर लोंगी तो ये देखिए फ्रेंट्स हमें इस तरीके से चिकन को मैरिनेट करना है अब हम इस मैरिनेशन को एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे तो फ्रेंट्स एक घंटा हो चुका है अब हम चिकन को पकाएंगे मैंने चिकन को एर फ्रायर की बास्कित में डाल दिया है इस तरीके से अब मैं इसे एर फ्रायर में डाल रही हूं 200 डिग्री पे 15 मिनेट्स के लिए फ्रेंट्स अकर आप लोग चाहे तो इस रेसिपी को कड़ाई में भी बना सकते हैं ओटी जी में भी बना सकते हैं बट मैं इसे आज एर फ्रायर में बना रहे हूं तो यह देखिए फ्रेंट्स तंदूरी चिकन बनकर तयार है तो कैसी लगी आप सबको मेरी यह रेसिपी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईए अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई हो तो इसे अपने किचिन में जरूर ट्राय कीजेगा तो प्लीज मे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए